दोस्तों और मस्का स्वागत है एक बाफ ऐसे देशो दुनिया की तमाम बड़ी खबरों में अधी आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करिपै चैनल को लाल बड़न दबाकर सब्सक्राइब करें और गंटी बटन भी दबादें इस पहली बड़ी खबर ग्रह मंत्री अमित्थाहा और मुख्यमंत्री हिमंत्विश्व सर्मा के खिलाप कॉंग्रेस पार्टी ने चुनाबायोग को सौपा गया पना तुरंत कारिवाई की कीमांग दरसला कॉंग्रेस नेता सलमान खुषीदा आजयमाकान जैराम रमेश और रेवन त्रडी चुनाबायोग पहुँचे यहां उन्होंने केंदे ग्रह मंत्री अमित्थाह और असम के मुख्यमंत्री हिमंत्विश्व सर्मा के खिलाप सिकायत दज करा दी इसे लेकर कॉंग्रेस नेता जैराम रमेश ने कहा कि हमने आठ सिकायतें दज कराई हैं पहली सिकायत केंदे ग्रह मंत्री अमित्थाह के खिलाप थी जिसे लेकर कॉंग्रेस पार्टी ने पहला ग्यापन दिया ये ग्यापना ग्रह मंत्री अमित्थाह के छत्तर गड़ में और चोथा ग्यापना मदपदेश के मंतरी गोविंद सिंग राजपूत को लेकर है। उनके खिलाप एक F.I.I.I. दज की गई है और उस पर कड़ी कारेबाई की मांग की गई है। कॉंग्रेश नेता जैराम रमेश ने कहा के इसके अलावा बाकी की चार सिकायतें तेलंगाना को लेकर की गई है। करदी सिकायत कहा धार्मिक भावनाओं के साथ खिलवाल करना ही प्रिंका गांधी। आमले में चुनावायोग के सदस्यों से मुलाकात करा सिकायत दर्ज कराई गई है। उन्होंने कहा कि कॉंग्रेश नेता प्रिंका गांधी ने आदर साचार सैंता और आरपी अधनियम दोनों का लंगन किया है। भारत के निर्वाचन आयोग से पूछना चाते हैं कि क्या प्रिंका गांधी बढ़रा आदर साचार सैंता से उपर हैं। चुनाव आयोग से उसके खिलाप कारवाई करने की मांग करते हैं। खुद प्रधानमंत्री नरिन्र मोधी मौझूद रहेंगे। प्रधानमंत्री नरिन्र मोधी बाई जन्वरी को प्रभू सी राम के प्रतिष्था के दोराना राम मंदिर में मौझूद रहेंगे। आउली बले खबर कपिल सिब्बन ने पिया मोधी पर बोला जबजज समला बोले आप कितनी बार भगवान राम का इस्तिमाल करेंगे। दसला राच्षबा सांसदा कपिल सिब्बन ने भारती जन्ता पाठी और पधर्मंत्री नरिन्र मोधी पर राजनितिक लाब के लिए भगवान राम का इस्तिमाल करने का अरूप लगाया है। कुछ भी आपके सासन में दिखाई नहीं देता। आपको बता दें कि कपिल सिब्बन का ये बयाना ऐसे समय में आया है जब मंदिर ट्रस्ट की ओर से पधान मंत्री नरिन्र मोधी को प्रान प्रतिष्ठा के लिए निमंत्रण दिया गया है। UPA सरकार में केंदर मंत्री रहे कपिल सिबल ने BJP पर निसाना साधा और कहा कि आप भगवान राम के गुड़ों को क्यो नहीं अपनाते। आवली बड़े ख़वर केंदर सरकार पर जमकर भरकी प्रिंका गांडी बोली सिर्फ गिनेचुने उद्योग पतियों के लिए चल रही मोधी सरकार। पर जमकर भरकी बोली सिर्फ गिनेचुने उद्योग पतियों के लिए चल रही है। देने की अपील की आउली बड़े खवरा बीदेपी ने प्रिंका गांदी पर बोला जबज़स्हमला कहा किसां कर्ज माफी पर राहुल गांदी की तरह जुट की गारंटी दे गई प्रिंका गांदी प्रिंका गांदी के सैलान पर BJP की राष्ट्य मंत्री अलका गोज़र ने पलटवार किया है। प्रिंका गांदी के साथ गोज़र ने प्रिंका गांदी से कई तीखे सवाल किये। मुख्यमंत्री से महला अत्याचार पर सवाल करती तो ज्यादा अच्छा होता प्रिंका गांदी यदि कोई गारंटी ही देना चाती हैं। तो राजी की महलाओं को इस बात की गारंटी दें कि कॉंग्रेस के गिंती के बचे हुए सासनकाल में अब महलाओं पर अत्याचार नहीं होंगे। महलाओं को यहां तेजाव या केमिकल से नहीं दलाए जाएगा। किसी यूवती को गोली मार करा कुए में नहीं फैका जाएगा। तो ज्यादा बहतर होता अलका गुर्दर ने कॉंग्रेस पार्टी पर हमला दारी रखते वे कहा कि प्रिंका गांदी ने 500 रुपए में रसोई गेस्टिलेंडर योजना का दैरा बढ़ाने की बात कही है लेकिन उन्हें ये पता होना चाहिए कि उजला योजना के तहता रा पताना चाहिए कि अब तक उनके सासनकाल में ये कानून लागू क्यों नहीं किया गया। आटी जनता पार्टी पर जमकर हमला बुला समाचार एजैंसी बासा के मताबिक विपक्ष ने आरूप लगाया कि सत्तारूर बीजेपी एतियास को बदलना चाहती है और ऐसे हतासा भरे कदम उठा रही है क्योंकि उसे विपक्षी गडबंधन इंडिया से हार का ड़स अता पार्टी है जिसके प्रते हम बहुत गर्व महसूस करते हुए बड़े हुए हैं उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपी ना तो भारत को लेकर गंबी रहे और ना ही इंडिया को लेकर गंबी रहे के इसी बेने गोपाल ने आरूप लगाया कि नाम बदलना सिर्फ दुरुवी क प्रियास मात्र है वहीं कॉंग्रेस पार्टी की वरिष्ट नेता अंबेका सोनी ने कहा कि संभिदान में लिखा है इंडिया जो भारत है दोनों नाम एक हैं राष्टे जनता दल के सांसदा मनोज जहने कहा कि इंडिया गडवंदन के गठन के बाद से ये बीजेपी सासन की एक उनुमादी प्रत्किरिया रही है उन्होंने दावा किया कि अगर इंडिया गडवंदन अपना नाम बदल कर भारत कर लेता है तो क्या वे देश का नाम बदल कर जंबू दीप रखेंगे वहीं आमाद्वी पार्टी की मुख्य प्रवक्ता प्रिंका कक्र ने कहा कि ये कॉंग्रिस नेता और कानाटक के उक्मुख्यमत्री डीके शियुकुमा ने कहा के न्सी आर्टी समिती की सिफारिस गलत है और इस कदम के पीछे एंडिये का हाथ है समाचा रेजैंसी एनाई के मुताबिक सिपसेना यूबीटी नेता प्रिंका चत्रुबेदी ने कहा कि ये और भारती हिंदुस्तान है और भारती हिंदुस्तान है आवली बले ख़वर कॉंग्रेस पार्टी ने साथ सीचों पर बदल दिया उम्मीदवारा तो सिवरा सिंग चोहान ने बोला जबज़ समला बोले कपड़ा फार पार्टी की हालत हो रही खराब दरसला मद़पदेश बुदान सबा चिनावा में कॉंग्रेस पार्टी और भारती जनता पार्टी कोई भी गलती की गुंजाय छोड़ने के मूर में नहीं है ऐसे मैं टिकेट बटवारे के बाद बगावत पर उतरे नेताओं की तरफ से इन पार्टीयों के सामने बड़ी समस्या खड़ी होती द बादल चुकी है हाला कि मुख्यमंतरी सिवराज सिंग चोहन ने कॉंग्रेस पार्टी के स्वैसले को रणनितिक कदम ना मानते हुए घबराहट करा दिया है बैतूल में तरफती नदी के उद्दम इस्थल पर पहुंचे सिवराज सिंग चोहन ने मीडिया से बाचीट के द कपड़े भडने है तो दिगवरजै सिंग और जयवरदन सिंग के फाड़ कांग्रेस हो गई है और ्वाव कौंग्रेस पार्टी टिक्ट बदल पासी कहा हुग है सिवराज सिंग चोहान ने कहा कि आगे और भी और भी हालात बिगड़ेंगे मुख्यमंत्री सिवराज सिंग चोहान का कहना है कि कॉंग्रेस के टिकेट बदलने के फैसले के पीछे उनकी घबराहटा साफ स्तौर पा दिखाई दे रही है शिवराज सिंग चोहन ने कहा कि कॉंग्रेस पाठी को अपनी हार का अंदाजा हो गया है इसलिए वो टिक्टों को बदल रही है अगर टोपी और दाड़ी वाले गाय और गोस्त खाने वाले लोगा मंदरों के आसपास भी दिग गए तो उसका अंजाम बुरा हो गया है उनका एक वीडियो सोचल मीडिया पर वायरल हो रहा है जिसमें वो कह रहे हैं कि अगर टोपी और दाड़ी वाले गाय और गोस्त खाने वाले लोगा मंदरों के आसपास भी दिग गए तो उसका अंजाम बुरा होगा उसको दोड़ा दोड़ा कर मारेंगे वे धार में के स्थलपा दिखाई पड़ गए तो रिजल्ट कुछ भी हो हम उसकी परवा नहीं करते ससी भूसर महता ने दुरगा पूजा के मौके परा पांग की विदांसभा छेतर में एक विबहा मंदप के सलानियास कारकरम के दोराना जन्द सभा को संबोदित करते के वहीं आबा कॉंग्रेस और जेमेम ने ससी भूसर महता के इस बयान पर जबजस विरोध दज कराया है कॉंग्रेस की जरकन प्रदे सिकाई ने कहा के सामपदायक सोहाद को बंग करने वाला बयान है इस बयान पर राज के अल्प संख्यक आयोग ने संग्या लिया है को पूर्व राश्पती रामनात कोविंद की अध्यचिता में समिती की दूसरी बड़ी बैठक हुई इसमें केंदे ग्रहमंत्री अमित्ताहा पूर्व सॉलिसेटर जनरल हरी सालवे जम्मू कस्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नभी आजात के अलाबा विधी आयो और सम्विधान में क्या संसोधन करने पड़ेंगे सूत्रों के मताबिक कमीशन ने कमेटी को बताया कि फिलाल 2024 के चुनाम में एक देश एक चुनाम को लागू करना मुम्किन नहीं है लेकिन दो हजार उन्तीस में इसको लागू किया जा सकता है इससे पहले सम्विधान में संसोधन करना होगा आउली बड़ी खबार राहूल गांदी के साथ इंटर्वू में सत्यपाल मलिक ने कर दिया बड़ा एलान बोले मैं लिख कर देता हूं कि मोधी सरकार अब नहीं आएगी दसला कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी ने पूर्वु राज्यपाला सत्यपा के दोरान सत्यपाल मलिक ने मडीपूर हिंसा का जिक्र करते वे कहा कि नौठ इस्ठ इस्थिर था लेकिना केंद्र सरकार और राजी सरकार ने इसे असांत कर दिया चै महीने की और बात है मैं लिखकर देता हूं कि मोधी सरकार सत्ता में नहीं आएगी दरसला आगले साल या सत्यपाल मलिक ने अलान कर दिया है कि मैं लिखकर देता हूं कि मोधी सरकार अब नहीं आएगी। आगले साल के आम चुनाप से पहले धर्म के आधार परा विबाजन की बीजेपी की योजना को जटका लग सकता है। योजनाओं में कुछ बाद हैं आ सकती हैं इसलिए डरे हुए मोधी ये कहकर देश में बहका माहल पैदा करने की कोशिस कर रहे हैं कि जातीय जंगरना भारत के लिए खतर नाख होगी। श्कूली पाठे पुस्तकों में इंडिया की जगह भारत करने की एंसी आर्टी की गठे समिती की सिफारिस के बारे में बात करते वे आधी दन्यन चौधी ने कहा कि ये और कुछ भी नहीं बलकि आम लोगों की समस्याओं से ध्यान भटकाने की भाजपा की बड़ी कोशिस ह आउली बड़े खवारी यदि इस बार मद्धापादेस में BJP जीती तो कहलास विजयबर्गिय बन सकते हैं मद्धापदेस के मुख्यमंत्री दासला भार्ती जंता पार्टी के राष्टे महास तचवा कहलास विजयबर्गिय मद्धापदेस के इन दौर एक विदांसवा चित्र से चुनाबी मैदान में हैं कैलाज विजय बरगिये का नाम जब मददपर देश में बतौर पत्यासी सामने आया तो सियसत में तमाम तरीके की चर्चाएं भी होने लगी खुद कैलाज विजय बरगी भी पत्यासी बनाई जाने से आश्चरे चकित हो गए अब चर्चा पर बनाने पर नित्रत परिवर्थन को लेकर उनका क्याना है कि भहमत आने के साथ ही इस पर निर्णे लिया जा सकता है आपको बता दी कि ऐसा माना जा रहा है कि अदीश वारा मद्द पदेश में भाजपा चुनाब जीती है तो कैलास बिजय बर्गिय को मुख्यमंत्री बना होने लगे हैं दिल्ली का रामलीला मैदाना पुरानी प्रेंसन के लिए सरकारी कर्मियों की लड़ाई का गवहा बंडा है दो विसाल रैलियों के बादा तीन नवंबर को कंफेडरेशन अफा सेंट्रल गवर्मेंट एंप्लाइज एंड वकस ने रामलीला मैदान में अच्छा डॉक्टर मंजीत पटेल का कहना है कि पैंसन जैगोस महा रैली नेशनल मिसन फॉर ओल्ड पैंसन इसकीम भारत के बैना तले 10 दिसंबर को होगी ये एक निड़ायक रैली होगी अगर उस समय तक केंद्र सरकारा पुरानी पैंसन को बहाल नहीं करती है तो उस रैल झाल